Welcome back to my channel friends, food life and home decor. आज है मंडे और सुबह के बज रहे हैं सिक्स ओ क्लॉक। मैंने अभी अभी फजर की नमाज़ पढ़ी है और चलिए आपको दिखाती हूँ सनराइज़। ये हमारी बालकनी का व्यू है जो कि अमेजिंग है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा व्यू है। और यहाँ पे हो रहा है सनराइज़,
है ना, बहुत ही प्यारा सा और अमेजिंग सा। सचमुच ये व्यू मुझे अपनी गैलरी से बहुत प्यारा लगता है। और सुबह सुबह ना मैं नमाज़ पढ़ के यहाँ पे थोड़ी देर के लिए खड़ी हो जाती हूँ, जिससे पूरा रिफ़्रेशमेंट और एनर्जी आ जाती है मुझे। तो चलिए चलते हैं किचन में और बनाते हैं ब्रेकफास्ट। आज ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ अप्पे, और मैं यहाँ पे रवा से बनाऊँगी सूजी से। सूजी में मैंने डाला है onion, cumin seed, coriander leaf, green chilli और साथ में थोड़ा सा कर्ड ऐड किया है और ज़रा सा, बिल्कुल ज़रा सा बेकिंग सोडा और गर्म पानी से इसे मैंने एक अच्छी तरह से नीडिंग करके रख दिया है। और यहाँ पे मैं साथ में उसके लिए चटनी तैयार कर रही हूँ। तो इसके लिए मैं रोस्ट कर रही हूँ पीनट्स को। अगर पीनट्स को आप ना आयरन के तवे पे अगर रोस्ट करो तो बहुत अच्छा रोस्ट होता है। तो मैंने यहाँ पे आयरन वाला तवा लिया है, लोहे का तवा है, और उसमें पीनट्स को डाला है विदाउट ऑयल और इसे थोड़ी देर सेक लेंगे। अच्छे से रोस्ट हो गया है ये अभी। तो अब इसकी बनाएंगे हम चटनी और साथ में मैं अप्पे को भी रेडी करती हूँ। ये अप्पे का पैन है और यहाँ पे अच्छा सा सूजी बिल्कुल फूल गया है। मैं इसमें थोड़ा सा गर्म पानी और ऐड करूँगी और एक अच्छा सा बैटर रेडी कर लूँगी। बैटर का जो कंसिस्टेंसी होगा वो ज़्यादा पतला नहीं होगा और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं, एक नॉर्मल कंसिस्टेंसी में हमें रखना है। मैं आपको बताती हूँ आगे। थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसके बाद इसे वन बाय वन सेट कर देंगे अप्पम के पैन में। के पैन में जब डालूंगी ना तो उससे पहले मुझे उसे ग्रीस करना होगा। तो चलिए मैं अप्पम के पैन को ग्रीस कर लेती हूँ। मेरे पास इस तरह का एक ब्रश है जिसके थ्रू आप अच्छे से ग्रीस कर सकते हो। कुछ लोग इसमें ऑयल डालते हैं, इसके जो शेप्स बने हुए हैं, बट मैं नहीं डालती, मैं थोड़े हेल्दी वे में इसको बनाती हूँ। और अगर आप चाहें तो इस बैटर में अपने पसंद का कुछ भी वेजिटेबल जैसे कैरेट हुआ, बीन्स हुआ या किसी और तरह का वेजिटेबल जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं। तो इसी तरह इस तरह से सेट कर लेना है और हार्डली मुझे टेन मिनट्स लगेगा इसे कुक करने में। तो मैं जल्दी जल्दी इसे सेट कर लेती हूँ। पहले इसको पूरे साइड साइड में डालेंगे और बीच में बिल्कुल लास्ट में डालेंगे, because क्या होता है कि पहले बीच वाला क्या होता है बहुत जल्दी पक जाता है और साइड के नहीं पकते, इसलिए बीच में सबसे लास्ट में डालना है। तो कुछ इस तरह से मैंने इसे पूरा सेट कर लिया है और इसे हार्डली टेन मिनट्स लगेंगे कुक होने में। तो इसे हमें ढक देना है।
ये पैन मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था और इसका रिव्यू भी मैंने शेयर किया है मेरे चैनल पे और आपको दूसरे और भी अप्लाइंसेस के रिव्यू एंड उसका जो भी डेमो है आपको मेरे चैनल पे मिलेगा। मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आई बटन में मैं आपके लिंक डाल दूँगी और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी कि ये कैसा वर्क कर रहा है। और बेसिकली इस पैन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इसका जैसे ही लीड आया था ना, उसके ऊपर का जो एक नॉब होता है जिसके हेल्प से आप इसे खोल सकते हो, वो बहुत लूज़ था। मतलब वो उस दिन ही आ, मतलब निकल गया था। बट इसकी मुझे इसकी ज़रूरत थी और मुझे ब्रेकफास्ट के लिए लग रहा था तो मैंने इसे रख लिया। बट थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है because उसकी लीड नहीं है तो ये ओपन नहीं होता है। और साथ में मैं चटनी बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है पीनट्स, ग्रीन चिली, जिंजर और कोरिएंडर लीफ। और बस इसे एक तरह का मिक्सर में लेना है और चटनी के तरह इसे पीस लेना है और थोड़ा सा इसे लास्ट में तड़का लगाना है और बहुत ही यम्मी सा और डिलीशियस सा बनता है। तो चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। पीनट की चटनी और साथ में अगर आप चाहें तो कोकोनट की चटनी भी ले सकते हैं, अप्पम के साथ बहुत अच्छा टेस्ट करता है। तो ये हो गया अपना अप्पम रेडी और हमारा ब्रेकफास्ट रेडी। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। सेम पैन में मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा ऑयल और ये मैं रेडी कर रही हूँ चटनी के लिए तड़का और साथ में ऐड करेंगे थोड़ी सी करी लीफ और मस्टर्ड सीड। और थोड़ा सा बस इसी पैन में मैं तड़का भी प्रिपेयर कर ले रही हूँ शॉर्टकट। तो इसे ऐड कर देंगे चटनी में, बहुत यम्मी सा और डिलीशियस सा फ्लेवर आता है इसका। तो चलिए ये बन के तैयार है हमारा यम्मी सा ब्रेकफास्ट। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे हस्बैंड के लिए लंच भी रेडी कर दिया है। यहाँ पे मैंने बनाया है आलू के पराठे और बूंदी रायता। और इसकी रेसिपी मैंने शेयर नहीं करी because थोड़ा सा लेट हो गया था और जल्दी जल्दी प्रिपेयर करना था। तो इसके बाद निकल गए थे मेरे हस्बैंड ऑफिस के लिए और मैं आ गई थी बेडरूम में बेडशीट को क्लीन करने के लिए, बेड को क्लीन करने के लिए। तो ये काम अपना डेली रूटीन स्टार्ट हो गया था। देखने में तो ये सारी चीज़ें काफ़ी आसान लगती है, बट कोई भी होम मेकर हो उसे पता है कि इसे करना कितना टफ है। टफ नहीं, बट ये बोलूँगी कि ये एक अपने डेली लाइफ का पार्ट है, हमें करना तो है ही, बट एफ़र्ट तो लगता है, टाइम लगता है हमारा और हमारी एनर्जी भी लगती ही है। तो यहाँ पे मैंने बेड क्लीन कर दिया और इस कंफर्टर को फोल्ड करने में मिफ्जू ने मेरी हेल्प की। और उसके बाद मैं आ गई थी किचन में, बर्तन वगैरह क्लीन करने थे तो मैंने फ्लोर में ना इस तरह का एक मैट लगा लिया है। ये बेसिकली डाइनिंग टेबल का मैट था जो अब उतना यूज़ में नहीं आ रहा है डाइनिंग टेबल पे, तो मैंने इस किचन में रख लिया है। वॉश करने के बाद जो भी पानी होता है ना वो इसमें ही आता है और हमारा प्लेटफॉर्म ज़्यादा गंदा नहीं होता, बिकॉज़ वो पानी पानी पूरा हो जाता है तो फिर बहुत ही एफ़र्ट लगता है बाद में उसे क्लीन करने के लिए। तो फटाफट से मैंने यहाँ पे बर्तन अभी क्लीन कर लिए हैं। मैंने अभी हाउस हेल्प को नहीं रखा है, सोच रही हूँ एक बार सामान पूरा सेट हो जाए, सब कुछ सेट हो जाए तो मैं किसी को रखूँगी एज अ हाउस हेल्प। तो आज मैं डिनर में बना रही हूँ बिरयानी, chicken biryani. तो अभी कुछ टाइम हो रहा है, हम लोगों ने लंच तो कर लिया है। लंच के बाद मैं आ गई थी अराउंड फोर थर्टी और फाइव ओ क्लॉक हो रहा है, तो मैं आ गई थी यहाँ पे किचन में और यहाँ पे मैं बना रही हूँ chicken biryani. और पहले मैं चिकन को मैरिनेट कर रही हूँ। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे चिकन, उसमें ऐड किया है सॉल्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट और ऐड करेंगे दही। और बहुत ही सिंपल सा और बिल्कुल लाइट मसाले वाला बिरयानी है ये, बिकॉज़ घर पे हम लोग खाएंगे। तो ये जायका का बिरयानी मसाला है जो कि मैं अभी जस्ट परचेस करके लाई थी ग्रॉसरी आइटम के साथ। तो देखते हैं इसका फ्लेवर कैसा आता है, फर्स्ट टाइम ही यूज़ कर रही हूँ मैं इसे। तो इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ढेर सारा धनिया की पत्ती, कोरिएंडर लीफ, बिकॉज़ इससे तो बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर आता है बिरयानी में। तो इसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें ब्राउन किए हुए ऑनियन, फ्राइड ऑनियन, और इसके बाद अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप चिकन को जितनी ज़्यादा देर तक मैरिनेट करके रखो, बिरयानी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए इसे अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे और लास्ट में मैं यहाँ पे ऐड करूँगी अपना होममेड गरम मसाला। और मैंने ना इस इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाया हुआ है जो कि बहुत सिंपल सा गरम मसाला है, बट बहुत यूनिक सा फ्लेवर देता है किसी भी डिश को। तो आप ट्राई करो। इस वीडियो का लिंक भी मैं आई बटन में दूंगी और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी। तो बहुत ही इजी है और क्वांटिटी मतलब ज़्यादा कुछ सामान की भी ज़रूरत नहीं है इसे बनाने के लिए, बट फ्लेवर बहुत अच्छा सा ऐड करता है डिश में। तो इसे मैरिनेट करके मैं रख दूंगी और उसके बाद सभी बर्तन को धुले हुए थे और उनका पानी अच्छी तरह से सूख गया था, तो मैं उसे अरेंज कर रही हूँ नीचे ट्रॉली में। ये भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है बर्तन धोने के बाद उसे अरेंज करना। तो मैं इसे जल्दी जल्दी अरेंज कर रही हूँ और इसके बाद फिर मिब्जू को लेके मुझे नीचे भी जाना है गार्डन में। तो राइस मैं जो यूज़ करती हूँ ना वो इंडिया गेट की राइस होती है इस तरह।
और ये है हमारी बालकनी से सनसेट व्यू, माशाअल्लाह बहुत ही प्यारा है। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा।
तो किचन का काम पूरा ओवर हो गया है और हम लोग आ गए हैं नीचे। ये है क्लब हाउस हमारी सोसाइटी का और मिब्जू अभी जा रहा है प्ले एरिया में खेलने के लिए। वो कुछ देर खेलेगा अराउंड 45 मिनट्स टू 1 आवर। उसके बाद मैं वापस ऊपर जाऊंगी और डिनर प्रिपेयर करूंगी।
तो कुछ इस तरह से बन के रेडी हुई बिरयानी और इसकी प्रॉपर रेसिपी मैं इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करूंगी आपके साथ। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। If you like it please subscribe my channel.